आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, तो हमारा जो क्वेश्चन है वो कहता है कि the area bounded by y is equal to tan x, x axis and x is equal to pi by three is. तो ये जो है ये हमारा tan x का ग्राफ होता है, ठीक है। अब इसमें पाई बाय थ्री कुछ इधर होगा, यहाँ पर होगा पाई बाय थ्री, ठीक है। If this is pi by three तो हमें जो एरिया कैलकुलेट करना है वो एरिया होगा ये, ठीक है। तो ये x इक्वल टू ज़ीरो से पाई बाय थ्री के बीच में हमें एरिया निकालना है। अब हम क्या करते हैं, इसको डेफिनेट इंटीग्रल की फॉर्म में लिख लेते हैं। तो वो होगा एरिया इज इक्वल टू ज़ीरो से pi by three tan x d x, ठीक है, ये होगा। अब हमें पता है कि tan x का जो इंटीग्रल होता है, integral of tan x d x, ठीक है, this is equal to, this is equal to log of sec x plus c, ठीक है, ये होता है tan x का इंटीग्रल। तो फिर इससे हमारा ये जो है ये आ जाएगा हमारा integral log of sec x zero से लेकर पाई बाय थ्री तक, ठीक है, and this is equal to log of sec of pi by three minus log of sec of zero, ठीक है। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, log of sec pi by three कितना होता है, two minus sec log sec of zero कितना होता है, वन, ठीक है। तो इसका मतलब ये आ गया log two minus zero which is equal to log two. तो ये आ गया हमारा answer. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।